जब मैं टेन इयर्स का था तो मेरी दादी मुझसे कहती थी, मेरा इकलौता पोता हमेशा याद रखना भारत की जलवायु गर्म है। मैं उनसे कहता कि दादी आप यह क्या कहती हो, ठंड के दिन में यहाँ इतनी ज्यादा ठंड पड़ती है, फिर भी आप कहती हो कि भारत की जलवायु गर्म है। वह हंसती और बोलती कि तुम मेरे बात को अभी नहीं समझ पाओगे। जब मैं ट्वेल्थ क्लास में परीक्षा दिया, मार्क्स अच्छा लाया, मुझे डिस्टिंक्शन मिला, मैं अपने दादी जी को दिखाया, मेरे दादी जी खुश हो गई और मुझसे बोली, मेरा इकलौता पोता हमेशा याद रखना भारत की जलवायु गर्म है। मैंने उनसे कहा कि मैं यह बचपन से आपके द्वारा सुनता आया हूं कि भारत की जलवायु गर्म है, मैं यह मान लिया, अच्छी तरह पढ़ लिया कि भारत की जलवायु गर्म है, लेकिन आप मुझसे बचपन से कहते आ रही, इसके पीछे क्या विज्ञान है? वह बोली, बैगन को यदि फ्रिज में भी रखोगे और खाओगे तो वह गर्मी ही पैदा करता है। जिस देश की जलवायु गर्म होती है वहां पर गरीब लोग ज्यादा होते हैं, वहां पर कामयाब हो पाना, अमीर हो पाना कठिन होता है, वहां पर क्रोध ज्यादा उत्पन्न होता है, वहां पर घमंड ज्यादा होता है। मैं इस विज्ञान को अब समझ गया। जलवायु गर्म है, इस बात से वह क्या कहना चाहती थी मैं अच्छी तरह समझ गया। वह एटमॉस्फेयर का बात बिल्कुल भी नहीं कर रही थी। दोस्तों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक का यूजर नेम है Sanjay Kumar Inventor और मेरे ट्विटर का यूजर नेम है sanjaykumar919। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बाय।